नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS4NATION और मैं हूं विवेकानंद। राजद की तरफ से आज बैठक बुलाई गई है, विधानमंडल दल की बैठक है राबड़ी आवास पर। और बैठक से ठीक पहले राजद की तरफ से, हालांकि इसमें राजद का कहीं नाम नहीं है, लेकिन राजद की तरफ से यह पोस्टर चिपकाया गया है। यह पोस्टर लालू राबड़ी देवी के जो सरकारी आवास है दस सर्कुलर रोड, उसके ठीक सामने यह लगा है। और यह तस्वीर देखिए, यह पोस्टर में नीतीश कुमार पर, नीतीश सरकार पर बड़ा अटैक किया गया है। लिखा गया है पोस्टर में कि काम नहीं किया, काम नहीं गिनाऊंगा, पंद्रह साल का काल्पनिक डर दिखाता रहूंगा, सरकारी खर्च पर पब्लिसिटी करता रहूंगा। तो इस इसके माध्यम से bihar सरकार पर अटैक किया गया है और कहा गया है कि आप सिर्फ और सिर्फ पंद्रह साल का जो शासन काल है उसका भय दिखा करके आप bihar में शासन करते रहे हैं, आपने bihar में कुछ किया नहीं है, अपने आवास पर माफियाओं को बुलाते हैं, अपराधियों को पनाह देते हैं, मूछ तोंद वाले जो नेता हैं उनको बचाते हैं। तो इसके माध्यम से जो मुजफ्फरपुर शेल्टर होम है उसको लेकर के जिस तरीके से तेजस्वी यादव अटैक करते रहे हैं, तो इस इसमें भी उस, उन शब्दों का प्रयोग किया गया है कि मूछ तोंद वालों को बचाऊंगा, बच्चों को लाइन में लगवाऊंगा, यानी कि जो मानव श्रृंखला बनी है bihar में उस पर भी अटैक किया गया है। रेडियो पर अपना गुणगान कराऊंगा, प्रचार पर झूठ फैलाऊंगा, टीवी पर चेहरा चमकाऊंगा, जनता को भरमाऊंगा और patna को पानी में डुबाऊंगा। तो बड़ा अटैक है नीतीश कुमार पर कि जिस तरीके से patna में इस साल जो है दो हज़ार उन्नीस में जिस तरीके से भीषण जल जमा हुआ, कई मोहल्ले जो है जलमग्न हो गए, उस पर बड़ा अटैक किया गया है और कहा गया है कि सरकार जो है वो काम नहीं कर रही है, सिर्फ और सिर्फ नीतीश कुमार अपने चेहरा चमकाने पर लगे हुए हैं, सरकारी पैसे से सरकारी पैसे का बंदरबाट किया जा रहा है और उस पैसे से नीतीश कुमार अपना चेहरा चमका रहे हैं। तो निश्चित तौर पर bihar में जिस तरीके से पोस्टर वार है, जेडीयू ने इस पोस्टर वार की शुरुआत की थी और नीतीश सरकार, माफ़ कीजिएगा, लालू प्रसाद यादव के शासनकाल पर और राबड़ी देवी के शासनकाल पर बड़ा अटैक किया था। तो एक बार फिर से जवाब दिया है जेडीयू को राजद ने और कहा है कि देखिए आपके शासनकाल में किस तरीके की गड़बड़ी हुई, सरकार के पैसे से आप अपना एक व्यक्ति अपना चेहरा चमका रहा है, नीतीश कुमार चेहरा चमका रहे हैं। और इसी कड़ी में आज राबड़ी आवास के सामने यह पोस्टर लगा है और पोस्टर के माध्यम से bihar सरकार, जो नीतीश सरकार का जो कार्यकाल है, जो पंद्रह सालों का कार्यकाल अब इनका भी होने जा रहा है, उस उस पर बड़ा अटैक किया गया है। अब देखना होगा इस पोस्टर के बाद अब जेडीयू फिर कौन सा नया पोस्टर लाता है, क्योंकि पिछले एक डेढ़ महीनों से इसी तरीके की राजनीति जो है वो bihar में चल रही है, पोस्टर वार चल रहा है। तो अब इस अब देखना होगा, चूँकि जेडीयू ने कल पोस्टर लगाया और आज उसके बाद अगले ही दिन एक बार फिर से राजद ने पोस्टर लगाया है। अब अगली कड़ी जेडीयू की होने वाली है। जब जेडीयू अब लालू प्रसाद पर किस तरीके का या राबड़ी देवी पर किस तरीके का अटैक करता है, तो अब देखने वाली बात होगी। अधिक अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEWS4NATION। नमस्कार।